पॉर्नोग्राफिक के बारे में वीडियो बनाओ ऐसा काफी लोगों ने सुझाओ दिया इसलिए आपके सामने आ रहा हूं टॉपिक लेके पॉर्नोग्राफिका असलील साहित असलील वीडियो ताहिए आपका स्वाधत है मेरा नाम है डॉक्टर धिपक केड़कर मैं मनोविक सेख्स रोख संवोहन तथा व्यसनमुक्ती तग्यों महराष्ट में अकॉलापुने नाकपुर मों में यहां हमारे हॉस्पिटल से हरे के लिए मानसिक स्वास्ति और व्यसनमुक्त भारत है हमारा मिशन है हमारे हाँ जो लोग आते है पेशेंट मनोरुपन जो आते है उनको पर्नोग्राफी में एनल सेख्स किया जाता है मतलब लेटरिंग जहां से होती है वहां से सेख्स किया जाता है तो वह गलत है वह ठीक नहीं है फिर बकल सेख्स किया जाता है वह ठीक नहीं है उसके बारे में बहुत सारा बताया जाता है कि देखो उसमें कितना मज़ा आता ह फिर तीसरा की पॉर्नोग्राफिय में काफी सारे ऐसे आपको वीडियो देखने को मिलेंगे कि जिसमें शिसना का साइज जो है लंबाई यह बहुत जादा है अब एक्चली सच्पूश में इतनी जादा लंबाई हो सकती है क्या पता ने मुझे ऐसा डाउट है मरे पास में तो कोई ऐसा पका सबूत नहीं है मगर ऐसा डाउट है कि उनके शिसना जो है वो सरजरी करके बढ़ा कर लेते है क्योंकि शिसना को सरजरी से बढ़ा कर सकते है artificial penis जो imported आता है और अपना countrymate भी आता है, वो शिस्न में डालके उसकी surgery करके penis का size बढ़ जाता है बढ़ सकते है, तो एक वो है या फिर penis में मतलब शिस्न में injection लेके, दवा डालके उसको काफी सारा tension आता है, वो कठोर हो जाता है और फिर बहुत बढ़ा दिखता है इसमें होता क्या है कि लोगों लगता कि मेरा शिस्न का size इतना बढ़ा नहीं है और फिर वो हमारे यहां चक्कर काटे रहे देखिए हमको size बढ़ा करके दो दूसरा वो जो sex पुरूरा भी बताया जाता है वो sex आदा आदा पौन पौन घंटा वो sex कर रहे है ऐसा पताया जाता है अब यह इतना sex जो है वो intercourse इतना इतना लंबा कैसे क्या कर सकते है तो वो भी है कि वो दवाई लेते है जिससे कि उसमें कठोरता काफी समय तक टिकती है इजय एकलेशन होने के बाद में भी कठोरता रहती है वो ठिकती है और फिर उसमें ऐसा अपने को लगता है कि यह बहुत समय तक चल रहा है फिर लोग हमारे पास में आते कि मैं आदा पौन घंटा एक गंटा नहीं कर सकता हूँ और यह इदि मैं आदा पौन घंटा या गंटा नहीं कर सकता इसका मतलब मैं मेरे पत्नी को खुष नहीं कर सकता वो नाखुष है और फिर अपने अपने दिमाग में विचारों से वो दीरे दीरे गल जाता है कि अभी मैं इतना कमजोर हो गया हूँ मैं इतना powerful नहीं हूँ मैं मेरे पत्नी को सुखी रह सकता नहीं हूँ और फिर वहाँ से उसको बीमारी चलो हो जाती फिर बीमारी होंगी कि शिसन में कट्रोता नहीं आती या जल्दी गिर जाना मतलब pre-match rejection जाना या फिर पत्नी के उपर शक करना कि नहीं मैं उसको सुखी नहीं कर सकता समाधन नहीं कर सकता तो बाहर कहीं जाती होंगी मतलब ऐसे इस तरह के लोग हमारे आते रहते तो ये वीडियो देखना गलत है ये artificial है ये actually वास्तों में नहीं है हमको ये पताने कि इन्होंने क्या दवाई ली है कौन से injection लिए कौन से operation करके बता रहे है तो आपने इसके मतलब क्या वलती है इसकी नशा में जाना नहीं चीए इसका नशा नहीं करना चीए क्या मतलब है कि बार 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 हम देखते रहते उसकी नशा आ जाती है हमको लगता है कि हमने भी वैसा करना चीए और हम वैसा नहीं कर सकते करके फिर डिप्रेशन से हमारे पास में लोग आते कि हम डिप्रेस होगे कुछ नहीं कर सकते और हमारा लाइफ तो पुरा बरबाद हो गया अब तो ऐसा है कि मैं मर जाओ तो अच्छा है ऐसे डिप्रेशन में लोग आते तो पुर्णोग्राफी से जरूर अपने बच्चों को बचेएगा बच्चों ने देखना नहीं चाहिए आप देखो कि आपके बच्चे वो तो नहीं देख रहे या खुद ने भी देखके गलत फेमी में आप जा सकते है यह लोगों को ज़ारी ज़ारे लोगों को फैलाओ यह वीडियो ताकि लोगों को मालूमाद हो सकी कि actually क्या कौन से इसमें हम जा रहे कहा हमारा टाइम पास कर रहे हम बिमारी है यहां अपने को ला रहे खरीद के वो पुर्णोग्राफी देखके बीमारी हम खरीद रहे ऐसा हो गया हो तो ऐसा ना करने के लिए लोगों को प्रोट्ट करने के लिए वीडियो लोगों को फैलाओ मालूमात करो और ऐसा कुछ रहा तो कभी भी हमें संपर कर सकते है आपके गाओ के साइकेटिस को संपर कर सकते है ताकि आप आपका जीवन खुशी से मस्त एंजॉयमेंट में अच्छा जी सकेंगे वीडियो देखने के लिए बहुत भूँत धन्यवाद आपको वीडियो अच्छा लागा तो शेयर करो लाइक करो बेल आइकान को क्लिक करो ताकि मेरे वीडियो की नोटिकेशन आपको सबसे पहली बार आजाएंगे थैंक्यू वेरी मच्छ झाल झाल झाल